Hi everyone, welcome back to my channel Dishu. I hope you all are doing good. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत क्विकली क्लीन अप आप जो घर बैठे कर सकते हो। आप इसे facial भी कह सकते हो और क्लीन अप भी कह सकते हो, जो कि बिल्कुल पार्लर लाइक रिजल्ट्स आपको मिलेंगे इस क्लीन अप या facial से, क्योंकि ये बहुत छोटा सा है, दो तीन स्टेप्स ही है इसके। तो पहला आपका स्टेप जो होगा वो है आपको अपना फेस वॉश करना है। फेस वॉश मतलब सिंपल पानी से ही आपको फेस वॉश करना है। आपको इसमें कोई फेस वॉश जो मार्केट बेस्ड होता है आपको कुछ अप्लाई नहीं करना, सिंपल पानी से फेस वॉश करना है। नेक्स्ट आपको लेना है रॉ मिल्क, कच्चा दूध। अगर वो नहीं है, बॉइल्ड मिल्क है तो आप वो भी ले सकते हो। तो उसके बाद आपको पता ही होगा मिल्क के कितने सारे बेनिफिट्स होते हैं। इसमें लैक्टिक एसिड होता है, ये हमारे एक्ने को ट्रीट करता है, जो साइंस होती है ना एजिंग के, उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। स्किन को लाइटन करता है और ब्राइटन भी करता है। और हमारी स्किन अगर बहुत ड्राई सी होती है ना, फ्लेकी फ्लेकी, उसको भी मॉइस्चराइज़ करता है ये। ग्लोइंग स्किन के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। और अगर आप इसको रेगुलर एप्लीकेशन करोगे इसकी मिल्क की अपने फेस पे, तो धीरे धीरे जो ब्लैक हेड्स होते हैं ना वो भी कम होने शुरू हो जाते हैं। पिंपल को भी धीरे धीरे रिमूव करता है। तो हमने क्या करना है, कॉटन लेनी है, कॉटन को अच्छे से हमने डिप करना है मिल्क पे और अपने फेस पे रब कर देना। और जो भी डर्ट बच जाएगी ना पानी के फेस वॉश करने के बाद, पानी से फेस वॉश करने के बाद, तो इससे हमारी रिमूव हो जाएगी। तो बस अब हमें मार्केट बेस्ड कोई क्लेंसिंग मिल्क की कोई ज़रूरत नहीं है। सेकेंड स्टेप हमारा, नेक्स्ट स्टेप जो हमारा है आई I mean mean, वो है पैक बनाना। इसके लिए हमने लिया है चावल का आटा। मैं आपको इंग्रेडिएंट्स के पहले इंग्रेडिएंट्स के बारे में बता दूँ, फिर पैक बनाते हैं बाद में। तो चावल के आटे के बहुत सारे बेनिफिट्स, I mean चावल के ही बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ये हमारे जो एक्सेस ऑयल होता है उसको एब्जॉर्ब करता है और हमारी स्किन अगर टैंड है, सन डैमेज है, उसको काफ़ी हेल्पफुल होती है। उसमें हमारी स्किन का जो एक्सेस ऑयल है उसको एब्जॉर्ब करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हमने लिया है वो है टमाटर, टमाटो का जूस या टमाटो का पल्प हमने लिया है। तो इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं। टैनिंग रिमूव करने में ये बहुत हेल्पफुल है। हमारे अगर एक्ने है फेस पे उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। पिगमेंटेशन के लिए तो ये चलो अच्छा है ही। अगर किसी की हाइपर पिगमेंटेशन है उसमें भी ये बहुत अच्छा है टमाटर का जूस। और अगर आपके ब्लैक हेड्स है तो भी टमाटर अगर आप लगाओगे धीरे धीरे, उसे स्क्रब करोगे तो भी वो धीरे धीरे काफ़ी कम हो जाएंगे। स्किन को एक फ्रेश ग्लो प्रोवाइड करता है टमाटर, टमाटो का जूस। नेक्स्ट है पोटैटो का जूस, मतलब आलू का जूस। तो इसके लिए हमने बस आलू को ग्रेट किया और उसका जो जूस हमने निकाल लिया। मेक श्योर अगर आप जब जूस निकालोगे आलू का, उसमें उसी समय नींबू डाल लेना, नींबू का रस। इससे क्या होगा, आपका आलू काला नहीं पड़ेगा। तो आपको पता ही होगा पोटैटो कितने सारे बेनिफिट्स हैं। अगर आपकी स्किन को इंस्टेंट ग्लो प्रोवाइड करना है तो आप टोमेटो यूज़ करो। डार्क सर्कल्स है तो टोमेटो यूज़ करो। स्किन लाइटनिंग में, स्किन ब्राइटनिंग में टोमेटो बहुत हेल्पफुल होता है। और अगर आपकी स्किन में जो मॉइस्चर होता है उसको लॉक करने में, रिटेन रखने में टोमेटो काफ़ी हेल्पफुल होता है। और हमारे एक्ने को भी ये ट्रीट करता है, स्किन ब्राइटनिंग में बहुत हेल्पफुल होता है टोमेटो, आई मीन पोटैटो। तो हमारी ये जो पैक है उसकी रेसिपी मैं अब आपके साथ शेयर करती हूँ। तो इंग्रेडिएंट्स का मैंने आपको लिस्ट बता दिया और बेनिफिट्स आपको स्क्रीन पर मेंशनड है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया था एक से डेढ़ चम्मच राइस फ्लावर, चावल का आटा। नेक्स्ट यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, ये है आलू का जूस। मैंने इसमें नींबू डाल दिया था। तो बस मैंने यहाँ पे आ, एक से डेढ़ चम्मच आलू का जूस लिया था, पोटैटो का जूस लिया था और अब मैं यहाँ पे टोमेटो का पल्प यूज़ कर रही हूँ। एक से डेढ़ चम्मच यूज़ करने हैं बस। और इसका हमने एक पैक बना के रेडी कर देना है और इसको आपको पंद्रह से बीस मिनट लगाना है अपने फेस पर। अब इसको कभी भी अपने पैक को पूरा ड्राई मत करना, एटी परसेंट ड्राई करना, पूरा ड्राई मत करना। और उसके बाद जब आप वॉश करोगे ना तो धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में रब करना। बस आपको जिस कंसिस्टेंसी का पैक बनाना है वो ये पैक आप रेडी कर लेना और अपने फेस पर अप्लाई कर लेना पंद्रह से बीस मिनट। और सेमी ड्राई रखना, पूरा ड्राई मत करना, नहीं तो उसके बाद फेस वॉश में काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है। तो लास्ट में बस आपको फेस फेस वॉश करने के बाद आपको मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना है। उसके लिए आपको पता है, आपको बेस्ट ऑप्शन दो दे रही हूँ, एक है देसी घी और दूसरा है आलमंड ऑयल, बादाम रोगन, ठीक है। तो उसको आपने थोड़ा सा लेके अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई कर देना है और आपका घर पर ही facial या क्लीनअप हो चुका घर के इंग्रेडिएंट से। So I hope you all like this video. Thank you for watching.